नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के इस वीडियो में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक और जरूरी सूचना कि अगर आप लोग उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की परीक्षा पीईटी की तैयारी कर रहे हैं तो यूपी, UPSSSC पीईटी तैयारी कर रहे हैं तो चक्षु प्रकाशन की पुस्तकें ले सकते हैं। UPSSSC पीईटी के लिए संपूर्ण गाइड के रूप में भी चक्षु प्रकाशन की पुस्तकें सभी मार्केट की सभी कापी किताबों की दुकानों में मिल जाएगी आप लोगों को। और अगर आप लोग केवल प्रैक्टिस सेट लेना चाहते हैं तो प्रैक्टिस सेट भी इसका काफ़ी अच्छा है। प्रैक्टिस सेट जो तैयार किया गया है वो बिल्कुल यूपी ट्रिपल, ट्रिपल एस सी के पैटर्न पर तैयार किया गया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये प्रैक्टिस सेट जो यूपी ट्रिपल एस सी जो परीक्षाएं होती हैं, जिस तरीके का सिलेबस है, जिस तरीके का पैटर्न है, उस हिसाब से ये प्रैक्टिस सेट जो है तैयार किया गया है। तो अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। वैसे आपको आपके शहर में ये सभी कापी किताबों दुकानों में मिल जाएगी। ऑनलाइन अगर मंगवाना है तो उसकी जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, वहां से आप लोग ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। आज की सबसे पहली जो सूचना है वो प्राथमिक शिक्षक भर्ती की है। मैंने सुबह की वीडियो में आप लोगों से बताया था कि विद्यार्थी आज सुबह से ही ट्विटर अभियान जारी रखे हुए हैं। हालांकि शिक्षक भर्ती की मांग तो विद्यार्थी पिछले तीन चार महीनों से कर रहे हैं और खासतौर से बाईस तारीख से विद्यार्थी लखनऊ में डट गए थे और उसके बाद में धरना प्रदर्शन, विधानसभा का घेराव, बहुत सारी घटनाएं हुई। हम लोगों ने देखा पुलिस ने गाली गलौज किया विद्यार्थियों के साथ में, विद्यार्थियों को गिरफ्तार भी किया, विद्यार्थियों को लाठी डंडे भी मारे और विद्यार्थी झुके नहीं, विद्यार्थी लगातार अपनी मांग करते रहे। और ये होता है दबाव का नतीजा, ये होता है धरना प्रदर्शन का नतीजा, ये होता है ट्विटर अभियान का नतीजा। आज भी बहुत सारे विद्यार्थियों ने ट्विटर अभियान में हिस्सा लिया था। आप लोगों के लिए मैंने भी ट्वीट किया था, ये देख सकते हैं कि मैंने ट्वीट किया था सुबह, बेरोजगार मांगे यूपी पीआरटी, हैश बेरोजगार अंडरस्कोर मांगे यूपी पीआरटी, सात घंटे पहले का है। तो लाखों विद्यार्थियों ने आज ट्वीट भी किया था। और सरकार की बहुत ज़्यादा किरकिरी भी हो रही थी, क्योंकि चुनाव भी आने वाले हैं। सरकार पर कई, एक नहीं कई तरीके के आरोप लग, लग रहे हैं, चाहे जो भर्ती की संस्था हो या चाहे जो संस्था सरकार की, सब पर आरोप लग रहे हैं। और जब पिछली बार विद्यार्थियों ने धरना प्रदर्शन लखनऊ में किया था और ये जो विद्यार्थी थे ओबीसी आरक्षण वाले थे, एमआरसी की जो अनियमितता का जो आरोप लगा रहे हैं उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में, उस क्रम में मुख्यमंत्री ने सीधे डांटा था मंत्रियों को और अधिकारियों को और ये कहा था कि विद्यार्थियों से साफ-साफ बताया जाए कि आखिरकार आरक्षण में क्या हुआ है और कितनी भर्तियां हम कर चुके हैं और कितनी भर्तियां हम करने वाले हैं। तो ये मुख्यमंत्री ने निर्देश दिया था। उसके बाद में भी विद्यार्थियों ने धरना प्रदर्शन किया तेरह तारीख को और उसके बाद में अब नतीजा ये आया कि विद्यार्थियों की जो मेहनत है, विद्यार्थियों का जो परिश्रम है वो रंग लाया है और सरकार की तरफ से नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की घोषणा कर दी गई है। और जो उत्तर प्रदेश के अपर मुख्य सचिव हैं नवनीत सहगल जी, उन्होंने जो एएनआई को एक इंटरव्यू दिया है और एएनआई से कहा है कि जैसे ही उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती कंप्लीट हो जाती है और तेईस तारीख को जो बचे हुए विद्यार्थी हैं, छह हज़ार के लगभग जो विद्यार्थी जिनको नियुक्ति पत्र दिया जाना है, उनको तेईस तारीख को नियुक्ति पत्र हम दे देंगे और उसके बाद से ही हम नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में काम शुरू करेंगे और जितने भी रिक्त पदों पर भर्ती है वो उन पदों पर होगी। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एएनआई का ट्वीट। एएनआई देख सकते हैं, ये महत्वपूर्ण संस्था है भारत की। लिखा है बेसिक शिक्षा के लगभग 6000 से अधिक चयनित अभ्यर्थियों को 23 तारीख को मुख्यमंत्री नियुक्ति पत्र उपलब्ध कराएंगे और इसके साथ ही उनहत्तर हजार शिक्षकों की नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। पिछले वर्षों के बचे हुए पदों के लिए फिर से प्रक्रिया प्रारंभ की जाएगी। अपर मुख्य सचिव, मेरे पास इनका एक्सक्लूसिव वीडियो भी।
साथ ही जो उनहत्तर हजार सिक्सटी नाइन थाउजेंड शिक्षकों की नियुक्ति की प्रक्रिया थी वो इसके साथ ही पूरी हो जाएगी। इसके पश्चात पुनः जो है वो जो अवशेष पिछले वर्षों के बचे हुए पद हैं उनके लिए फिर से प्रक्रिया प्रारंभ की जाएगी। कुछ अभ्यर्थियों द्वारा इस बात के लिए बार बार मांग की गई है कि पश्चात पुनः जो है वो जो अवशेष पिछले वर्षों के बचे हुए पद हैं उनके लिए फिर से प्रक्रिया प्रारंभ की जाएगी। कुछ अभ्यर्थियों द्वारा इस बात के लिए बार बार मांग की गई है कि।
अब सबसे बड़ा प्रश्न यह उठता है, क्या वास्तव में, में जो जितने भी पिछले सालों के जितने भी रिक्त पद, जैसा कि एएनआई में कहा है नवनीत सहगल जी ने, क्या भर्ती आएगी? तो मुझे लगता है कि हाँ, भर्ती आएगी। और इसके बारे में सरकार अभी पत्ते नहीं खोल रही थी और सरकार पत्ते बाद में खोलती, लेकिन विद्यार्थियों का दबाव बहुत ज़्यादा आ गया। सरकार के निर्देश दिए थे मंत्रियों को और अधिकारियों को मुख्यमंत्री की तरफ से, इसलिए ये स्पष्टीकरण दिया गया है। और अगर योगी आदित्यनाथ खुद कहते तब भी विश्वास नहीं होता, क्योंकि उन्होंने भी कई बार कहा था कि हम तीन महीने में नियुक्ति पत्र निकाल देंगे, छः महीने में भर्तियां पूरी कर देंगे। बहुत सारी चीज़ें उन्होंने भी कही थी सितंबर के महीने में, जब हम लोगों ने धरना प्रदर्शन बालसन चौराहे प्रयागराज में किया था, तो वो चीज़ें पूरी नहीं हुई। लेकिन जब कोई नेता कहता है तो नेताओं की बात का बिल्कुल विश्वास नहीं किया जाता है, लेकिन जब कोई अधिकारी कहता है तो अधिकारी की बात का विश्वास किया जा सकता है, क्योंकि जो भी प्लान होता है वो सब अधिकारी ही बना के सरकार को देते हैं और और अधिकारी सरकार से अलावा हट करके एक भी शब्द अपनी तरफ से नहीं बोल सकते हैं। जो सरकार की तरफ से, जो सरकारी सिस्टम में होता है, नपा तुला लिखा, वही बिल्कुल आ, सरकारी अधिकारी बोलते हैं। सरकारी अधिकारियों को ना तो वोट चाहिए, ना तो किसी चीज़ की उनको आकांक्षा होती है। और इसलिए मुझे लगता है कि ये जो विधानसभा के जो चुनाव है और उसके पहले पहले आपको टीईटी के बाद में टीईटी के बाद में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती देखने को मिलेगी। वो बात अलग है कि पचास हज़ार पदों पर होती है, बावन हज़ार पदों पर होती है या पचहत्तर हज़ार पदों पर होती है, जितने भी पदों पर हो, लेकिन प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो है रास्ता खुल गया है और ऐसी पूरी संभावना है कि इसी साल सरकार जो है अपनी किरकिरी नहीं करवाएगी। रोजगार के मुद्दे पर सरकार की तो वैसे ही बहुत ज़्यादा किरकिरी है और आपके लिए नई भर्ती के विज्ञापन जो है इसी साल आपको देखने को मिलेगा। एक बात और बता दूं आप लोगों को कि बहुत सारे विद्यार्थी वीडियो को देखते तो हैं मगर वीडियो को लाइक नहीं करते हैं उतना ज़्यादा, इसलिए आप लोग वीडियो को देखा देखा तो करें ही पूरा वीडियो और उसके साथ वीडियो को लाइक अवश्य कर दिया करें। जो छात्र वीडियो को शेयर कर सकते हो फेसबुक में, व्हाट्सएप ग्रुप में, तो वीडियो को शेयर भी कर दिया करें, चैनल को थोड़ा सा आगे ले जाएं। और इसके बाद में एक खुशखबरी और है, आज बहुत सारी खुशखबरियां हैं। एक खुशखबरी है lt grade शिक्षक भर्ती की। lt grade की नई शिक्षक भर्ती की बात मैं नहीं कर रहा हूं। lt grade जो पिछली 2018 वाली है उसमें बहुत सारे विद्यार्थियों की ज्वाइनिंग नहीं हो रही थी। Hindi और सोशल की दोपहर में मैंने वीडियो बनाया था एक तो, और उसमें आप लोगों से बताया था कि विद्यार्थी प्रयागराज से और अलग अलग जिलों से विद्यार्थी लखनऊ पहुंच गए निदेशालय में और विद्यार्थी वहां पर डटे हुए हैं और विद्यार्थी पोर्टल खुलवा करके ही आएंगे। इन विद्यार्थियों को भी खुशखबरी दे दी गई है, पोर्टल कल ही खुल रहा है, कल ही खुल रहा है। और यहाँ पर आप लोग नोटिस भी देख सकते हैं। तो ये तस्वीरें देख रहे हैं आप लोग, प्रतियोगी छात्र मोर्चा के अध्यक्ष विकी खान, जिन्होंने lt grade शिक्षक भर्ती के लिए काफ़ी प्रयास किए, परिणाम से लेकर के नियुक्ति तक लगातार डटे रहे और फाइनली अब ये जो भर्ती है पूरी हो गई है। बहुत सारे उतार चढ़ाव रहे इस भर्ती पर और कई बार तो भर्ती कैंसिल होने की चर्चाएं होने लगी, कई बार कुछ, कई बार कुछ, फिर एक एक विषय का परिणाम जारी हुआ, फिर तेरह विषय का परिणाम जारी हो गए, दो विषय का परिणाम रुक गया, फिर दो विषय का परिणाम जारी हुआ, उसके बाद में नियुक्ति रुक गई और अब जो खुशखबरी ये मिली इन विद्यार्थियों का जो पोर्टल है वो कल खुल जाएगा। विकी खान की तरफ से एक प्रेस विज्ञप्ति है, उसे भी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर। आज दिनांक 19 जुलाई को असल में जैसे ही lt grade भर्ती पूरी हो जाएगी तो फिर अगली लड़ाई नई lt grade शिक्षक भर्ती की होगी। नीचे यहाँ पर लिखा है कि आज दिनांक 19 जुलाई को प्रतियोगी मोर्चा के बैनर तले मोर्चा अध्यक्ष विकी खान के नेतृत्व में सैकड़ों प्रतियोगी छात्रों ने माध्यमिक शिक्षा निदेशालय लखनऊ में धरना प्रदर्शन किया और इस दौरान भारी पुलिस बल मौजूद रहा। प्रतियोगी छात्रों ने यहां जमकर नारेबाजी की। लगभग दो घंटे के प्रदर्शन के उपरांत प्रशासन की मध्यस्थता से छह सदस्यीय शिष्टमंडल के निदेशक विनय कुमार पांडे से मुलाकात की। शिष्टमंडल में मोर्चा अध्यक्ष विकी खान, अनिल उपाध्याय, उदय यादव, पंकज अंगारा, शेर सिंह तथा रूप खान शामिल थे। निदेशक श्री पांडे ने प्रतियोगी छात्रों को आश्वस्त किया कि एलटीजीआईसी के Hindi व सामाजिक विज्ञान के पोर्टल खुलने की अधिसूचना विज्ञप्ति आज ही जारी कर दी जाएगी तथा कल दिनांक 20 जुलाई को दोनों विषयों का पोर्टल खोल दिया जाएगा। ध्यान रहे कि उक्त परीक्षा को UPSSSC द्वारा 29 जुलाई 2018 को आयोजित किया गया था और इन दोनों विषयों का रिजल्ट 16 सितंबर 2020 को जारी किया गया, किंतु 10 माह बीत जाने के बाद भी इन दोनों विषयों की नियुक्ति रुकी हुई थी, जबकि प्रतियोगी छात्र इन दोनों विषयों की नियुक्ति हेतु प्रयागराज से लेकर के लखनऊ तक धरना प्रदर्शन निरंतर जारी रखे हुए थे। तो फिलहाल ये खुशखबरी है इन विद्यार्थियों के, के लिए और कल से पोर्टल खुल जाएगा, अपना ये पदस्थापन है वो देख सकें। और आज एमआरसी के जो विद्यार्थी है उन्होंने भी जम करके धरना प्रदर्शन किया एससीईआरटी निदेशालय में और काफी संख्या में विद्यार्थी पहुंचे थे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये ओबीसी आरक्षण को लेकर के एससीईआरटी में विद्यार्थी बैठे हुए हैं।
तो यहाँ एस में आप लोग देख रहे हैं जितने विद्यार्थी नहीं थे उससे ज़्यादा पुलिस वाले भेज दिए गए थे विद्यार्थियों को डराने के लिए। तो अब देखते हैं आखिरकार क्या होता है। देखिए, चाहे ओबीसी आरक्षण वाली बात हो, चाहे वो बाईस हज़ार सीटों को जोड़ने वाली बात हो, ओबीसी आरक्षण के बारे में तो मैं कुछ नहीं कर सकता, सरकार क्या करेगी क्या नहीं करेगी, इसमें ज़रूर कुछ ना कुछ गड़बड़ हुआ है। लेकिन बाईस हज़ार सीटें तो बहुत मुश्किल है कि वो जुड़ें। और लेकिन इस ये जितने भी धरना प्रदर्शन 22 तारीख से लखनऊ में हुए हैं, उनका ही ये असर है जो सरकार ने दबाव में आकर के आज अपने अधिकारी के द्वारा ये बयान दिलवाया है एएनआई को कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बाद तेईस जुलाई को इन विद्यार्थियों को नियुक्ति पत्र दिया जाना है जो बचे हुए विद्यार्थी थे, और उसके बाद में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती जो सरकार लाएगी। और ये सारी की जो सारी घोषणा है, ये सारे विद्यार्थियों का इकट्ठा प्रयास है, सामूहिक प्रयास है, चाहे वो धरना प्रदर्शन वाले विद्यार्थी हों, चाहे वो ट्विटर अभियान वाले विद्यार्थी हों, चाहे वो एमआरसी के विद्यार्थी हों, चाहे वो बाईस हज़ार सीटों को जोड़ने वाली बात करने वाले विद्यार्थी हों। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो एक काम करो तो लाइक अवश्य कर दिया करें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
अधिक से अधिक वीडियो।